इद 2020 में रिलीज हो रही है संजो लिला भनसाली सर की फिल्म जिसका नाम है इंश्वाला इस फिल्म के अंदर दोस्तों भायजान सल्मान खान है और है आल्ले अभट और दोन्यों की ही अन्यूशुल पेरिंग है अब आपको इस वीडियो में कुछ इंट्रस्टिंग पॉइं आपको बताना चाहता हूँ मैं फिल्म के और यह एकदम एक्स्क्लीजिव पॉइंट्स है तो सबसे पहले नमस्कार स्वागते आप सभी का आपके फेवर्ट चैनल में मैं हूराहूल भोच आपका होस्ट और दोस्तों बात करें अगर इस फिल्म के सबसे पहला और सबसे मे दिखाया जाएगा आपको बताना चाहता हूँ दोस्तों जहां पर सलमान भाई इसमें एक बिजनस टाइकून की भूमी का निभाएंगे और वहीं आले भट जो है वो एक उबरती हुई सिने अभी नेत्री की भूमी का निभाते हुए नजर आएंगी पहला important point दूसरा point दो इसमेर हवा का जोका वाला character था उनका यानि की हम दिल दे चुके सनम वाला character तीसरा सबसे बड़ा point जो है दोस्तों इसमें ये है कि आले भट petrified हो जाती है जब भी हो सलमान खान से मिलती है सलमान खान से मिलने के लिए और प्लस उनके साथ काम करने के लिए आल्या जो है वो बन जाएंगी non-shutland यानि कि उन्हें कुछ भी महसूस नहीं हो रहा है कुछ भी फील नहीं हो रहा है और वो सिर्फ और सिर्फ अपने काम कर रही है अल्या भट के अगर बात बताएं दोस्तों तो अल्या भट बच्पन से ही भाईजान सलमान खान की फैन है चाइल्धूट क्रश रह चुके हैं और शीज वेरी मच इंफ्लूएंस्ट बाई सलमान खान ऐसे में सलमान खान को देखके उनके पसीने चूट जाते हैं लेकिन यहाँ पर अल्या भट ना एक्टिंग करते हुए भी एक्टिंग करेंगी और यह देखता हैं बहुत ज़्यादा दिल्चस्प होगा कि अल्या भट इस तरहीके से सलमान खान के सामने एक्टिंग करते हुए नजर आएं बात करेंगे चौथे इंपोर्टेंट पॉइंट के बारे में दोस्तो तो यह है कि इस फिल्म के अंदर साथ रोमेंटिक सॉंग्स होने वाले हैं जिन्हें कंपोज किया है नन अदर दैन संजय लीला भंसाली सर ने मोहे रंग दोलाल या फिर आली अपसरा आली या फिर अगर बात कर बाजिरो मस्तानी के सॉंग्स ले लीजिए सारे ही सॉंग्स संजय लीला भंसाली सर ने प्रिड्यूस कीए हैं संजय सर ने ही दोस्तो अपोज की हैं ऐसे में इस फिल्म के अंदर साथ romantic songs को involve करना ये सिर्फ और सिर्फ possible हो सकता है संजे लीला भनसाली सर के ही द्वारा और प्लस खबरे तो ये हैं दोस्तों जिन लोगों ने song सुने हैं वो कहते हैं कि संजे सर के अब तक के best song में से एक song है इस फिल्म के अंदर तो भई सुनने में दिल्चस्पी तो बनती है बॉस पाचवा सबसे main important point है दोस्तों कि संजे सर जो हैं अपने देश से बहुत जादा inspired रहते हैं और ज्यादे तर उनकी फिल्में देश पर ही शूट की मतलब कि भारत के अंदर ही शूट की जाती है except हम दिल दे चुके सनम जिसके लिए वो बाहर योरोप में गए थे बदाना चाहता हूँ दोस्तों कि ये उनकी दूसरी फिल्म है जो कि बाहर के देश में शूट होगी हाँ अलाकि फिल्म का जो सेट है वो बनारस में भी लगेगा अपने रिशिकेश में भी लगेगा माया नगरी मुंबई में भी लगेगा लेकिन युएस में फिल्म शूट की जाएगी दोस्तों कैलिफोर्निया के बीचिस ले लीजे या फिर ओलैंडो सडक ले लीजे सुत्रों से पता चली है बात दोस्तों कि संजे सर्न ने इस तरीके से सलमान खान के कैरेक्टर को बनाया है कि आप लोग सभी इस कैरेक्टर को एक ही नजर में देखकर इसके प्यार में इन्वाल्व हो जाएंगे इसके प्यार में गिर जाएंगे क्योंकि ये character इसी तरीके का बनाया गया है और लास्ट बटन और तली सात्वा point ये है दोस्तों कि आलिया भट के career को you turn देगी ये film और आलिया भट एक next level पे होंगी आलिया भट यूं तो अपनी फिल्मों के जरिये चाहे वो राजी ले लीजे चाहे वो आपकी बदरिनात की दुलनिया, हम्ती शर्मा की दुलनिया या इस तरीके की फिल्म में ले लीजे आलिया भट का काम सरानिय रहता है, तारिफ के काबिल रहता है और आलिया भट दोस्तों एक main leap की actors में आती है ऐसे में आलिया भट जिस तरीके से इस फिल्म में प्रिजेंट की जाएंगी वो देखना दिल्चस्प होगा और प्रिस आलिया के करियर में यू टर्न बन कर आएगी ये फिल्म और उनको एक नेक्स लेवल पे लेके जाएगी तो दोस्तो येस ये हैं कुछ इंटरस्टिंग पॉइंट्स जो के इंशुआ अल्ला से हमें पता चले हैं आपको क्या है कहना, how much you are excited for this film कमें सेक्शन में जाके मुझे जरूर बताएगा बने रही है चैनल के साथ राहूल भोज इसी तरीके के चटपटे पॉइंट्स अलग-अलग फिल्मों के आपको बताता रहेगा so keep on watching this channel yeah